कि डिप्रेशन के के स्टेडी के वायर में फिर से आज आप से में बात्चीत करने वाला हूं मैंना में डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यस्वन मुच्छी तग्यों महाराष्ट में अकोला में करता हूं एक युदक मेरे पास में आ गया करिब करिब उमर 32 साल के होंगी कंप्लेंट यह है कि मुझे दिन में कभी-kभी घबराट होती है बेचेनी होती है अच्छा लगता नहीं है और गमता नहीं है वह हमारे मराडे में बोलते हैं करमत नहीं है और बहुत ही खास लक्षन है गमता नहीं है करमत नहीं कभी-kभी अनीजिनेस के रुप में होता है कभी-kभी घबराहाट गमता नहीं है एक जगा इसी बढ़ने की इच्छा नहीं होती और कुछ भी चीज मैं नहीं कर सकता है नर्वसने से बहुत ज्यादा डिप्रेशन है उदा सिंता है रोना आता है और वह कभी-kभी होता है फिर मैं बोलता है कि मैं exercise करता हूं तो अच्छा लगता है फिर कॉफी पिने की मुझे आदत लग गई तो बोले मैं कॉफी पीता हूं तो उसे दरा stimulation मिलता है तो फिर उससे अच्छा लगता है फिर कभी कुछ अच्छे-च्छे गाने सुन लेता हूं तो उससे अच्छा लगता है मगर वो सब टेंपररी है और परबनेट मुझे इलाज पताओ क्या करना है तो और मुझे समझ में नहीं आता मैं कुछ भी चीज एंजोई नहीं कर सकता मैं उसको बूचा आपको प्राब्लेम क्या है मुझे सिर्फ प्राब्लेम एक ही है वो मतलब ए आता है और मुझे जबान में मुझे डालता में जबान को अच्छा लगता नहीं इसे लगता है कि अभी मैं चांब कर सकोगा और फिर चुट्ति ले कर घर में बैठा हूं बहुट डर लगता है इतनी घपराठ अभी अभी तुम्रे बताईये कैसे क्या मतलब यहां मेरे पा अभी हम ट्रांसफरों के अकोला में आयें और कोई बैंक में मैनेजर करके काम कर रहा है यंग है और अच्छी पोस्ट पे है बैंक सेलेक्शन में सिलेक्ट हो आफिसर करके और अभी शादी भी अभी रिसेंटली हुई दो साल पहले और अभी उसको यह सब प्रॉब्लम है फो नहीं था उनको नहीं ठीक है मुझे लगता है कि आपको यह डिप्रेशन की बिमारी है आपके धर में था किसको बोले हाँ पिता जी को था पिता जी को था अंकल को था डिप्रेशन तो मुझे लगा कि अनुमोंशिक्ता है मतलब जेनेटिक है क्या तो हो सकता है कि क्यूब यह उता है मतलब की कि झेनेंडीकि भी काफी होता है मतलब उसमें जीन्स में कुछ एरीडीटी होता है की हुएर उमिध्य रश् wrote यह और फिर वह सबना है कि तो कुछ फ्राबलम हो गया पता नहीं हो तो investigation में मालूम पड़ेगा मगर इसको इलाज है तो मैं आपको आपके जो hormonal changes जो chemical जो जो जमाक में हो रहा है उसके वज़े से यह सब हो रहा है मैं आपको दबाई देता हूं दबाई उसको antidepressant दिया antidepressant देने के बाद में होतो है कि तुरण दो दिन बाद में आपने कुछ फरक ने कुछ फरक ने लेखो antidepressant दबाई जो है उसका फरक अपने को दिखने में 15-20 दिन लग जाते है तब तक आपको अच्छे नीन भी आ रही है वले हां आ रही है घबराट कम होगे वले हां घबराट कम होगे फिर आप दवा कम से कम तीन हपते लो आपको तीन हपते के बाद में डिप्रेशन में अच्छा महसूस होने लगेगा दवाई लेना चलो रोखो आपको ऐसा लगता है कि बहुत तकलिफ हो रही है चुट्टी लो आराम करो घर में बैठो शांती से बैठो घर में मगर धिरे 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 जो हॉर् इतना सिसु दूनों भी मैंने उसको वो तरह से लाज करना चालू किया और एक हप्ते दस दिन बाद में उसके बाद मतलब एक महने में करीब-करीब 90 परसेंट ओगा तो यह डिप्रेशन जो है उसको भी मैंने बोला कि फिर से आ सकता है उसके लिए करना क्या है उसके लिए देखो कि earliest sign क्या है तो एकदम पहली कि जहां खुद को पकड़ सकेंगे और दवाई चालू करेंगे क्योंकि दवाई से ठीक हो गया सैकोध्री पेसे ठीक हो गया तमको अभी पहले stage में पकड़ने का इसको वो क्या है मला भई नीन नहीं आना यह सबसे पहली stage हो सकते हैं कि न जाना और दूसरा है कि थोड़ा सा काम में मन नहीं लगना ऐसा निरस लगना विचार ऐसे stop हो गया या ऐसा ब्लॉक हो गया या जल्ली जली विचार नहीं सूच रहे ऐसा लगना तो उसमें आपको ऐसा मालूम पड़ा तो पकड़ो सामनी लिखे रोको दिवाल की ऊपर कि यह symptom दिखाई देते हैं मुझे तो यह मैंने पकड़ना खुद को चाहिए तो यह depression है घरवालों को बता दो ताकि हमको इतने दिन आपने जो भी 2-3 महने इसमें गमा दिये वह गमाने का कार्यक्रम होंगा नहीं आप तुरं दवा चालू करेंगे तो तुरं फायदा हो होता है फिर मैंने उसको यह भी बोला साइको दिप्रेशन जो है वो आपको केमिकल चेंजे से हो ठीक है मगर अभी कॉन्वर्देशन भी आप यह पॉजिटिव रखते हो पॉजिटिव आतावरण पॉजिटिव थिंकिंग मेडिटेशन स्वसम्मोन आत्मसुजाव स्वयम अथी ओं तरह रा प्रतीशत लोगों को दिप्रेशन अभी आज की दिन है और अबने मुद्ये अखड़ते से कॉन्ग के मुताबिक 25 प्रतीशत लोगों को इपॉजिटिव रखते होएं कि सथ मिक्स हूआ है इतना टेंशन लोगों को है मारा-मारी चल रही है कॉंपिटिशन है बिजिनेस में धंदे पानी ठीक नहीं है जो कन्वेंशनल मार्केट है वाँ मारा मारी है तो उसमें लोगों को बहुत फाइनशल प्राब्लम हा रहे है आपसी जो मतब्यत काफी हो रहे है फेस्बूक है यूट्यूब है वाटसाइब है इसके वजह से आप हमना स्टेटस दाला नहीं है या उसने शेयर किया नहीं है वाटसेब के ऊपर तो यहां हमको यह देखना पड़ेगा कि लोगों के साथ में हम कैसे मिले जूले रिलेशन्शिप कैसी अच्छी रखे खुद को अकिला-किला नहीं रखना है लोगों के साथ में हर दम पॉसिर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक्यू वेरी मुच्छ